अस्सलामुअलैकुम अज़ीज़ तुलबा और मेरे मोहतरम viewers, welcome to active learners point. तो प्यारे तुलबा, क्या आपको कहानियाँ सुनना पसंद है? आपको कौन कौन सी कहानियाँ अच्छी लगती है? तो आज हम बहुत ही अच्छी कहानी पढ़ने वाले हैं जिसका उन्वान है इल्म का शौक़। तो इस कहानी को आप गौर से सुनिए और इसे समझिए। तो चलिए कहानी शुरू करने से पहले तो चलिए सबसे पहले चैनल को Subscribe करते हैं, Bell icon को दबाते हैं, वीडियो को Like करते हैं और Share करते हैं। इल्म का शौक़। आज से कोई ढाई हज़ार बरस पहले यूनान में एक बहुत बड़ा आलिम गुज़रा है। उसका नाम अफलातून था। उसके सैकड़ों शागिर्द थे। एक दिन शहर के सबसे बड़े रईस ने अफलातून से दरख्वास्त की कि वो उसके बेटे को पढ़ा दिया करे। अफलातून राज़ी हो गया। रईस की हिदायत के मुताबिक पढ़ाई के दौरान कमरा बंद रखा जाता था। उस वक्त किसी को भी अंदर जाने की इजाज़त नहीं थी। रईस के बेटे का एक ग़ुलाम था जो उसी का हम उम्र था। उसे पढ़ने का शौक़ था मगर वो पढ़ नहीं सकता था क्योंकि उस ज़माने में ग़ुलामों को पढ़ने की इजाज़त नहीं थी। जब रईस का बेटा कमरे के अंदर पढ़ रहा होता तो ग़ुलाम लड़का बाहर दरवाज़े के पास बैठा रहता। उसे अफलातून की बातें बड़ी अच्छी लगती थी। वो बंद दरवाज़े से कान लगाकर अफलातून की बातें निहायत शौक़ और लगन से सुना करता था। रईसज़ादे को पढ़ते हुए जब एक साल पूरा हो गया तो इम्तिहान लेने के उस ज़माने के क़ायदे के मुताबिक आलिमों की एक मजलिस बुलाई गई। अफलातून के कई शागिर्द भी वहाँ मौजूद थे। रईसज़ादे को एक ऊंचे मिंबर पर बिठाया गया, फिर उसे एक उन्वान पर तकरीर करने के लिए कहा गया। एक तो रईसज़ादे ने इम्तिहान की तैयारी ठीक से नहीं की थी, दूसरे उस पर मजलिस का रुआब कुछ ऐसा तारी हुआ कि वो एक लफ्ज़ भी बोल ना सका। वो तबीयत की ख़राबी का बहाना करके मिंबर से नीचे उतर आया। अफलातून को बड़ी पशेमानी हुई। उसने अपने दूसरे शागिर्दों को आवाज़ दी, तुम में से कोई इस उन्वान पर बोलने के लिए तैयार है? मगर कोई तैयार नहीं हुआ। उसी वक्त दरवाजे से लगकर बैठे हुए ग़ुलाम लड़के ने निहायत अदब से कहा, हुज़ूर, अगर इजाज़त हो तो मैं इस मौजू पर कुछ बोलने की कोशिश करूं।
एक मामूली गुलाम की ये बात सुनकर सबको बड़ी हैरत हुई। अफलातून ने इसे बोलने की इजाज़त दे दी। लड़के ने उस उन्वान पर ऐसी उम्दा तकरीर की कि लोग अश अश कर उठे। इस वाक़ये से खुश होकर रईस ने इस लड़के को आज़ाद कर दिया। अफलातून ने इसे अपना शागिर्द बना लिया। ये मामूली ग़ुलाम लड़का बड़ा होकर अरस्तू के नाम से मशहूर हुआ और सिकंदर आज़म का उस्ताद बना। तो बच्चों, ये कहानी थी अफलातून और उनके शागिर्द अरस्तू की, जो बड़े होकर सिकंदर आज़म का
उस्ताद बना। तो बच्चों, आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कर दीजिए। चैनल को अगर आपने अब तक Subscribe नहीं किया है तो इसे Subscribe कर दीजिए। Bell icon को दबाना मत भूलिए। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा Share कीजिए। Thanks for watching.